तीन महेने उने को गय हम यहां पर सर रहे हैं कैसा नीती है कैसा नियम है कैसा सिस्टम लगा के रखा है मुदो ते रहे, दिलगते रहे आप से हम गुहाँ लगाते रहे हाथ जोरती रहे बिंती करती रहे मोदीजी अगर आप परुना चलते दर्टी पर धूरा देर के लिए 10-15 मिनित के लिए बगर आप सेर सपाता कभने निकलते हैं तो कितने महुला हैं, कितने बच्चे, कितने युवा हैं आपके बाहर इंतजार कर रहेते हैं आपको जरा भी अंदाजा नहीं हैं इतने सारे लोग आपके एक दर्सन को तरस रहेते हैं कि मोदी जी आएंगे तो हम अपनी संकतों के बारे में अपने दुख तकलीपों के बारे में हम उनको बताएंगे और जो भीर आपने देखा ना पंदार के अंदर वो भाड़े के तक्तूते सब पंच-पांचो रुपे में हायर किया गया लोग था इतना पाम जान दिखाने की क्या जरूत है तो दिखाबा करने की क्या जरूत है मोदी जी हम भी आपके साथ चलना चाहते हैं अगर हमको लेके चलिए आप हमें उठाएं यहां से और सीवी और ईवी के दो अफसर लेके चलिए अरे हमारे मोदी जी को ना प्रेमा खंदू का नाम उच्छारन में तुरह तकलिप होता है वो प्रेमा खंदू बोलते है तो जोदी जी आपका जो मित्र होना प्रेमा खंदी जी उसने आपको कुछ उल्टी सीदी पप्या परा कर रखे हुए है वे जो जो बताते हैं आप उसमें आख बन करके विश्वास कर लेते हो कान में नहीं ठूस लेते हो कि हम सिर्फ सुनेंगे तो प्रेमा भाय के सुनेंगे बाकी किसी की नहीं सुनेंगे अरो दून दो ना भईया पंदिंग कौन कर रहा है दून दो अर्मा चलके हर एक डिस्ट्रिक में जाओ हर एक जिले हर एक ब्लोक में जाओ गर-गर में जाके चांदिन करें, पंदिंग कॉन कर रहा है तो को सितर के पिछे, स्पॉंसर को निकाए के दिखाईए, कॉन पंदिंग कर रहा है, दिखाईए, हिपेना कांदू कुझी पंदिंग कर रहा है. पत्रकार मित्रों से मेरी निवेगन हो, क्या इस तरीके की, इसे क्या कहेंगो? अजर आपने पत्रकार मित्रों, अगर आप लहो के ध्यान में हो, तो आपने एक मोदी जी का एक स्पीच सुना होगा. हमारे भारत के प्रदान मंत्री मोदी जी, मोदी जी ने एक समारों में स्पीच दिया था, मोदी जी ने कहा था, मेरे लिए 133 करोर भारत की जो जनता है, वो मेरे लिए कोई छोटा, कोई भरानी है, सब मेरे लिए एक समारों है, बरावर है. मैं आज इस देश का प्रधान मंत्री बना हूँ तो मैं प्रधान मंत्री नहीं वलकि मैं इस देश का प्रधान सेवग बना हूँ और मुझे सेवा करने का अबसर प्रधान करके आप लोगों ने मुझे पर उपकार किया है इसलिए मैं हर एक इस देशबासियों को 135 करोर देशबासियों को में नमन करता हूँ और आपके सेवा में मैं अपने आपको 24 गंटे से मरपिग करता हूँ यही मोधी जी ने कहा था ना तो मोधी जी आज हम आपसे कहते हैं आप से हम सवाल करते हैं, कि मोधी जी आदर्मिय पिता श्री मोधी जी, कि आपके वो बाते कहां गए, आपके वो भावुक बाते कहां गए, आपके वो वाइदे कहां गए, आपने वाइदा कियाता ना, तो वो कहां चलेगा, ये कैसा नीती हो, कैसा नियम हो, कैसा सिस्टम ल करें के मैच और हमाँ पर में तो थेलाखि आपको में इसते को कुछ आपको सिम्मेदार से अभवकत कर आए पहलाए और गुवारत ही आपको फेल्ड़ार बिश को से जिए ओफ ता चिम्हा लगा आपको तो हमारे में आज जूरती रहे, बिनती करती रहे, आपके पैर के तो दर्सन हमें नहीं हो पाइए, फिर भी हम न्यूस चैनल के माधियम से आपके पैर छूटे रहे हम, फिर भी आपको एक बार भी सुनाई नहीं गो, लेकिन एक अच्छी बात मोधी जी ने करी हो, आपने अरुणाचल ज आपके बाहर इंतजार कर रहेते हैं, आपको जड़ा भी अम्राजा नहीं है। कि मोधी जी आएंगे तो हम अपनी संकतों के बारे में, अपने दुख तक्लीपों के बारे में हम उनको बताएंगे। लेकिन आपने वे मौका भी बहीं दिया। आप केबल आए और जो भीर आपने देखा पंदार के अंदर वो बारे के तक्तूते सब पांच-पांचो रुपे में हायर किया गया लोग था। यहाँ जो आज सो देखो के तादा आदमी यह जो भीर है ना यह बारे का तक्तू नहीं है। यह एक-एक महिला अपने अपने जेव सब पचास-पचास हजार रुपया इंतार करके यहां आए है। अपने गर सब तरसे खर्च करके यहां आए है। और यहां करक्शन के आगे उसे पैठे है। लेकिन वो जो पंदाल में 10-15,000 मुद दिखे ना नीज चानल में दिखाती भी इस्क्रीन में दिखाना सब पांसो पांसो में हायर किये वे भारे के तक क्योती लोग। क्या जरूरत है। इतना ताम जाम दिखाने की क्या जरूरत है। तक दिखाबा करने की क्या जरूरत है। मौदी जी के लिए हमारे दिल में इज़त है। हमने तो मौदी जी को संदेशा बेजा भी था। कि मोधी जी हम भी आपके साथ चलना चाहते हैं अगर हमको लेके चलिए आप हमें उठाये यहां से और CBA और ED के दो अफसर लेके चलिए कुम सा नहीं इतना बराबारी बरकम चीज आपको यहां से उठाया आता है आप माने नहीं आपको लगता है मोधी जी आपके जो मित्रे है चोटे भाई पेमा खंदु जी स्रीमान अरे हमारे मोधी जी को ना पेमा खंदु का नाम उचारन में तोरह तकलिफ होता है वो पेमा नहीं बोलते है वो प्रेमा खंदु बोलते है तो मोधी जी आपको जो मित्रे है ना प्रेम आपके परिबार का हिस्सा है हमें अपने आपसे अलग मत कीजिए यह जितनी माताय आई हैं यह सारे माताय है इन माताओं का कोई पूसूर नहीं है इन्होंने मुझे देचा ठाल चलते हुए लिए लेखा हमेरे मुझे मुझे इसलिए यह लोग आज यहां आए हैं अपने पैसे खर्चे करते हैं यहां पर भी वहां सबाल करते हैं अरे दून दोना भईया फंदिंग कर रहा है अरना चलके हर एक दिस्ट्रिग में जाओ हर एक जिल्ले हर एक ब्लोक में जाओ गर गर में जाके चांदिं कर रहा है तो को सितल के पीछे प्रप्रस पंदिंग कर रहा हिए हैं सारे आनं जंता पंदिंग कर लिया ने कि बताती हूं एकिन अब लगों को इस पर धरोचा नहीं होता है intent